अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं YouTube channel cricket with Ismail. Pakistan team का स्क्वाड आ गया है आयरलैंड और इंग्लैंड की सीरीज के लिए। Usama Mir और Zaman Khan ड्रॉप हो गए हैं और हो सकता है वर्ल्ड कप की टीम से भी ड्रॉप्ड है। अब यही समझ लें। hassan Ali की पता नहीं कहाँ से एंट्री हो गई है। हारिस रऊफ वापस आए हैं, साथ सलमान अली आगा को इंक्लूड किया गया, बाकी वही स्क्वाड है जो पिछली सीरीज में था। पता नहीं फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर को ये क्यों नहीं इंक्लूड करते। hassan Ali की मुझे समझ नहीं आती क्योंकि क्यों इंक्लूजन की गई है। उन्होंने यही कहा कि हारिस रऊफ का बैकअप है वो, ये बैकअप इससे अच्छा तो था आप आमिर जमाल को या वसीम जूनियर को इंक्लूड कर लेते, पर नहीं। अब्बास अफरीदी और Zaman Khan में टाई था तो उन्होंने अब्बास अफरीदी को पिक किया और अबरार और Usama Mir में से किसी एक नहीं पिक होना था तो अबरार पिक हो गए। पर मेरे लिए शौकर यही है कि hassan Ali का स्क्वाड में होना। और मोहम्मद हारिस, कोई सवाल तक नहीं पूछता मोहम्मद हारिस का प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है ऐसी नॉन सीरियस प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ऐसी मजाक चल रहा है आपस में। माइकों के साथ खेल रहे हैं, एक माइक इधर करता है उधर करता है, हंस रहे हैं और एक बंदा स्टैचू बन के बैठा हुआ है बिलाल अफजल साहब, बाकी सारे अपने मज़े में लगे हुए हैं, नॉन सीरियस हुए हुए हैं। कोई सवाल भी उनसे किया जाता तो कोई इतना खास सही तरह जवाब नहीं दिया जाता। सिर्फ वहाब रियाज ने कोई सही तरह जवाब दिए हैं, वरना कोई इतने खास जवाब नहीं थे आज। मैं तो hassan Ali की एंट्री से हैरान हुआ हूँ कि वो कहाँ से वापस आ गए हैं। अब इसी 18 में से आपको 15 स्क्वाड वर्ल्ड कप का नज़र आएगा, इनमें से 3 रिजर्व में चले जाएंगे। इरफान खान न्याजी शायद रिजर्व में चले जाएं, hassan Ali चले जाएं, उधर से फिर हो सकता है आगा सलमान चले जाए रिजर्व में, बाकी 15 फिर वो मेन वर्ल्ड कप के हो जाएंगे। पर पता नहीं ऐसा अजीब सा स्क्वाड है, किसी ने सवाल पूछा ही नहीं कि आजम खान की किस बेसिस पे बनती है, जबकि फिटनेस ही वैसी नहीं है। ऊपर से hassan Ali को लेकर उन्होंने ये जवाब दे दिया कि बैकअप है, अगर उनको कॉन्फिडेंस ही नहीं है हारिस रऊफ के ऊपर, ना उनको दे रहे हैं इसलिए उनका बैकअप पे ले आए हैं उनके लिए कोई ना वर्ल्ड कप की टीम में अनाउंस कर रहे हैं। वैसे तो उन्होंने ये कहा है कि इंजरी कंसर्न्स थे, वो मैं मानता हूँ वो ज़रूर हैं, पर कम से कम अनाउंस तो करते। आपको कॉन्फिडेंस ही नहीं है प्लेयरों के ऊपर, आपको ये नहीं पता कौन से, आप कंफ्यूज हो प्लेयर्स के बीच में कौन सा होना चाहिए कौन सा नहीं होना चाहिए, वरना आपने अनाउंस तक नहीं किया अभी तक। ये हमारा हाल चल रहा है। और सवाल कैप्टनसी को लेकर गया बाबर आजम की, तो उन्होंने कहा जो पहला सिस्टम था तब अलग थी, अब हमारे सिस्टम जब आया है तो कैप्टनसी अब बेहतर नज़र आएगी। अजीबो गरीब से जवाब देते हैं सारे। मोहम्मद यूसुफ से कोई सवाल पूछ लो, वो भी अजीब सा जवाब देंगे। एक बंदा एंड में बिलाल अफजल को बैठाया हुआ है, वो तो ऐसे लगाया ही इसलिए हुआ है कि नज़र रखने के लिए, वो ये काम ही कर रहा है, नज़र ही रख रहा है बस, वो उससे कोई सवाल भी नहीं करता और ना ही कोई जवाब देने ज़रूरी समझता है। बाकी इतना नॉन सीरियस बिहेवियर रहा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में, बिल्कुल भी सीरियस नहीं थे और हंसी मजाक में लगे हुए हैं, माइकों के साथ खेल रहे हैं, इधर घुमा रहे हैं उधर घुमा रहे हैं। ज़्यादती है मोहम्मद हारिस के साथ, ज़्यादती है मोहम्मद वसीम जूनियर, आमिर जमाल, इनमें से किसी एक को सिलेक्ट करते। फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर की एक ज़रूरत है, स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर तो काफ़ी हो गए हैं, फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर रख सकते थे hassan Ali की जगह, पर नहीं गए उसकी तरफ वो। ये इनका हाल है।
अब आयरलैंड और इंग्लैंड सीरीज़ में देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस आती है। मेरे नज़र में मोहम्मद हारिस को होना चाहिए था आजम खान की जगह, और आमिर जमाल या वसीम जूनियर का hassan Ali की जगह इंक्लूड करते। इन्होंने क्या बैकअप रख दिया है hassan Ali की, नहीं अब बनता अब, पर पता नहीं अब मैं क्या बोलूँ। अब मैं ये खुद नॉन सीरियस है, मैं इनको क्या बोलूँ, इनको खुद नहीं पता कौन सा खिलाड़ी होना सही है कौन सा नहीं, वरना वर्ल्ड कप का स्क्वाड अनाउंस कर ही देते। चलो इंजरी का इशू है समझ आता है, अब अनाउंस तो कर दो, बाद में देख लेंगे इंजरी नहीं ठीक हुई तो फिर चेंज कर देंगे। पर नहीं, एक तो डिले अनाउंस करते हैं, जब करना होता है जिस दिन उस दिन नहीं करते। एक ही बंदा बेहतर था कि आ जाता, रज़ाक को तो बिल्कुल भी ना लाया करें, ना उस बिलाल अफजल को लाया करें। एक तो ये टॉप क्रिकेटर्स हैं रज़ाक और मोहम्मद यूसुफ, देख कर अफसोस होता है मुझे कि इस तरह की सीरियस ही नहीं है। पता नहीं इस टीम का क्या हाल होना है, आगे चल के कैसी परफॉर्मेंसेज आनी है, मुश्किल ही नज़र आता है। कुछ अच्छा बेहतर हो जाए तो अच्छा है। पहला राउंड तो चलो ये हो सकता है क्लियर कर जाए, सेकंड राउंड इनके लिए आसान नहीं है। वहाँ पे जो टीम्स हैं सेकंड राउंड में South Africa, England, West Indies अपनी होम कंडीशन में, तो आसान नहीं होने वाला। पहला राउंड भी ये मर मर के क्लियर करेंगे। यही अब हाल है, ये स्क्वाड आपके सामने है, पता नहीं आगे चल के क्या होना है क्या नहीं होना। इसी के साथ वीडियो करें लाइक, चैनल करें सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।